बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. और आज की Worksheet है क्लास सात के विज्ञान की Worksheet संख्या 36। आज हम लोग प्रकाश के बारे में पढ़ेंगे और इसमें हम लोग समतल दर्पण में वस्तुओं के प्रतिबिंब का बनना देखेंगे और यह भी सीखेंगे कि क्या समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब किसी पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। वस्तु का प्रतिबिंब। जब हम समतल दर्पण में देखते हैं तो हमें अपने चेहरे की छवि दिखाई देती है, जिसे हमारे चेहरे का प्रतिबिंब कहा जाता है। देखिए यहाँ जो आप देख रहे हैं समतल दर्पण में और ये जो छवि दिख रही है यह प्रतिबिंब कहलाता है। और आप जो खड़े हैं तो आप यहाँ वस्तु कहलाएंगे। तो आप वस्तु हो गए और आपका जो प्रतिबिंब, आपकी जो छवि समतल दर्पण में बनी है वह प्रतिबिंब हो गई। इस मामले में हमारा चेहरा वस्तु है और हमारे चेहरे की छवि उसका प्रतिबिंब है। अब यहाँ क्रियाकलाप है। जब हम एक जलती हुई मोमबत्ती को समतल दर्पण के सामने रखें, इस प्रकार मोमबत्ती वस्तु है और समतल दर्पण में मोमबत्ती की छवि मोमबत्ती का प्रतिबिंब है। समतल दर्पण में देखा गया है कि मोमबत्ती का प्रतिबिंब सीधा और वस्तु के समान आकार का होता है। आप यहाँ देखिए, ये समतल दर्पण है और यह मोमबत्ती है और इसका समान आकार का प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है, सीधा बन रहा है, बिल्कुल सीधा बन रहा है। और जितनी बड़ी मोमबत्ती है उतना बड़ा प्रतिबिंब है। यह समतल दर्पण से जितना आगे है प्रतिबिंब उतना ही पीछे बन रहा है। यदि हम समतल दर्पण के पीछे पर्दे लगा दें तब हमें उस पर कुछ भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि समतल दर्पण के पीछे कोई प्रकाश नहीं है। वास्तव में छवि वहां बिल्कुल नहीं है। एक आभासी प्रतिबिंब तब बनता है जब किसी वस्तु से आने वाली किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद मिलती हुई प्रतीत होती हैं। तो यहाँ <clears throat> यह एक सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनता है और आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। तो हमें समतल दर्पण के बारे में कुछ खास बातें जान बातों की जानकारी हुई, जैसे एक समतल दर्पण सदैव सीधा वस्तु के समान आकार का और आभासी प्रतिबिंब बनाता है। समतल दर्पण सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाता है, वस्तु के समान आकार का प्रतिबिंब बनाता है और आभासी प्रतिबिंब बनाता है। अब यहाँ प्रश्न है कि दोनों स्थितियों में अपना प्रेक्षण लिखिए। यहाँ कह रहा है कि समतल दर्पण के पीछे एक लंबवत पर्दा रखें, इस पर्दे पर मोमबत्ती का प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करें।
क्या आप पर्दे पर प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं? जब आप इस तरह का पर्दा रखेंगे तो क्या आप पर्दे पर प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा नहीं, हम पर्दे पर प्रतिबिंब नहीं प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि समतल दर्पण हमने पढ़ा है कि सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनाता है और आभासी प्रतिबिंब कभी भी पर्दे पर प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है दूसरी स्थिति कि समतल दर्पण के सामने पर्दा रखें, इस पर्दे पर मोमबत्ती का प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयास करें। क्या आप पर्दे पर प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं? अब कह रहा है कि पहले तो पीछे रखिए, अब कह रहा है कि सामने रखिए, तो सामने रखकर भी हम प्रतिबिंब प्राप्त नहीं कर सकते हैं क्योंकि वहां उसकी प्रतिबिंब नहीं बनती है, तो यहाँ भी हमारा उत्तर नहीं होगा। अब नेक्स्ट है दूसरा कि समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की तीन विशेषताएं लिखिए। तो समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की तीन विशेषताएं यहाँ देखिए लिखा हुआ है। पहली विशेषता कि एक समतल दर्पण सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाता है, दूसरी विशेषता कि वस्तु के समान आकार का प्रतिबिंब बनाता है, और तीसरी विशेषता कि आभासी प्रतिबिंब बनाता है। इसलिए इसका उत्तर यहाँ है, आप यहाँ से इसको लिख लेंगे। तो बच्चों ये थी हमारी आज की Worksheet और आज की Worksheet समाप्त होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.